आज की कक्षा में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे Class 6 का बारहवां पाठ swabhaven paropkaribhavet, अर्थात स्वभाव से परोपकारी होवें। इस पाठ में हम लोग karan karak तृतीया विभक्ति के बारे में सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना पाठ। सबसे पहले हम लोग karan karak की परिभाषा के बारे में जानेंगे। जिसकी सहायता से कार्य पूरा होता है, अर्थात जो साधन किसी काम को पूरा करने में या काम को करने में सहायता प्रदान करता है, उस साधन में karan karak और तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है। एक उदाहरण के द्वारा हम देखेंगे, सैनिकः खड्गेन रक्षन्ति, सैनिकाः खड्गेन रक्षन्ति, यानी सैनिक तलवार से रक्षा करते हैं। तो रक्षा करने के काम में खड्गेन यानी तलवार जो है सहायता कर रहा है, इसलिए खड्गेन में तृतीया विभक्ति का प्रयोग हुआ है और karan karak का प्रयोग भी इसमें है। उसी प्रकार से दूसरा उदाहरण है कि नीता मुखेन खादति, नीता मुख से खाती है। तो यहाँ खाने का कार्य जो है वो मुख से संपादित हो रहा है, इसलिए मुखेन और खड्गेन इन तीनों में karan karak है और तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया गया है। अब यहाँ हम ये देख रहे हैं कि जिसकी सहायता से कार्य पूरा होता है वह karan karak कहलाता है, या क्रिया करने के प्रमुख साधन को करण कहते हैं, जिसमें तृतीया विभक्ति होती है, क्योंकि इसमें कर्ता गौण होता है। karan karak का चिन्ह से के द्वारा है। अब हिंदी का अगर वाक्य होगा तो उदाहरण आप देखेंगे, जैसे राम कलम से लिखता है या वह पैरों के द्वारा आता है, तो यहाँ पे पैर के द्वारा के द्वारा जो है चलने में सहायता प्रदान करता है, और उसी प्रकार से कलम से लिखता है तो से जो है लिखने के कार्य में सहायता प्रदान कर रहा है। इस प्रकार karan karak का चिन्ह हुआ से के द्वारा और इसमें तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है। अब नीचे हम देखते हैं खड्गेन तथा मुखेन में karan karak का प्रयोग हुआ है, क्योंकि सैनिक तलवार से रक्षा करता है और नीता मुख से खाती है। आप देख रहे हैं कि तलवार और मुख जो है क्रिया के संपादन में, क्रिया के करने में मदद कर रहा है। इन दोनों वाक्यों में तलवार और मुख के द्वारा कार्य हुआ है, क्योंकि ये कार्य करने में सहायता कर रहे हैं, अतः ये karan karak है।
कुछ और उदाहरण हम लोग देख लेते हैं। बिड़ाला पादः धाविष्यन्ति, बिड़ाला यानी बिल्लियां पैरों से दौड़ेंगी। तो दौड़ने के काम में पैर जो है सहायता कर रहे हैं, इसलिए पादः पैरों से या पैरों के द्वारा। अश्वा तृणः जीवंती, घोड़े जो है घासों से जीवित रहते हैं, तो जीने के काम में घास जो है वो सहायता कर रहा है, साधन के रूप में है, इसलिए तृण यहाँ पर करण कारक है और तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया गया है। किशोराः संगणक यंत्रेण अपि वार्ता कुर्वन्ति। किशोराः यानी बच्चे। आप देखेंगे कि जिस प्रकार से आपकी जो जीवन होती है, जीवन का की चार अवस्थाएं होती हैं। तो सबसे पहले होती है बाल्य शैशवावस्था, जो जन्म से लेकर के पाँच साल तक की जो अवस्था होती है उसे शैशवावस्था कहते हैं। और उसके बाद आती है आपकी बाल्यावस्था, जो पाँच से लेकर के आपके चौदह साल की जो उम्र होती है बाल्यावस्था होती है। और उसके बाद किशोरावस्था आती है, जो कि चौदह से लेके अट्ठारह के बीच में होती है। और उसके बाद आपकी आती है युवावस्था, जो अट्ठारह से लेकर के तीस के बीच में रहती है। और तीस के बाद आपकी आती है प्रौढ़ावस्था, जिसे आप तीस से लेकर के पचास के बीच प्रौढ़ावस्था रहती है। और अंत में वृद्धावस्था आती है, तो जो कि पचास से लेकर के आपके मृत्यु प्रयत्न तक रहती है वृद्धावस्था। तो इस प्रकार से आपके उम्र को छह प्रकार छह अवस्थाओं में विभाजित किया गया है। उसमें से किशोरा अवस्था जो है आपकी वो बारह से लेकर अठारह के बीच की अवस्था जो है वो किशोरावस्था है। तो इस उम्र के बच्चे जो है संगणक यंत्रण अभी वार्ता कुर्वन्ति, यानी कंप्यूटर यंत्र के द्वारा भी वार्ता यानी बात करती हैं। किशोर कंप्यूटर के माध्यम से भी बात करते हैं। पिता दूरभाष यंत्रेण वार्तालापम करोति। पिता जो हैं दूरभाष यानी टेलीफोन से बात करते हैं। छात्रः कलमेन लिखति, छात्र कलम से लिखता है। तो इस उदाहरण में यंत्रेण आप देख रहे हैं दोनों एग्जाम्पल में यंत्रेण और इसमें कम कलमेन, ये जो है करण कारक है क्योंकि इसके द्वारा काम संपादित हो रहा है।
अपूर्व स्वभावेन परोपकारी अस्ति। अपूर्व जो है नाम है, अपूर्व एक बच्चे का नाम है, क्योंकि यहाँ पे प्रथमा विभक्ति का प्रयोग हुआ है तो अपूर्व स्वभाव से परोपकारी है। सह पादेन खंजः अस्ति, वह पैरों से लंगड़ा है। सह कलमेन सुंदराणि अक्षराणि लिखति, वह कलम से सुंदर अक्षरों में लिखता है। अपूर्व दंडेन विद्यालयं गच्छति, अपूर्व जो है वो डंडे की मदद से विद्यालय जाता है। तस्य मित्रम परागः अस्ति, उसका मित्र पराग है। पराग द्विचक्रिकाया विद्यालयं गच्छति, पराग जो है द्विचक्रिकया यानी साइकिल के द्वारा, इसके दो चक्के होते हैं और चूंकि साइकिल स्त्रीलिंग शब्द है तो इसलिए यहाँ पे स्त्रीलिंग शब्द का आपका द्विचक्रिकया प्रयोग हुआ है तृतीया विभक्ति में, क्योंकि जाने में साइकिल जो है सहायता प्रदान कर रही है, तो पराग साइकिल के द्वारा विद्यालय जाता है। केचन छात्रा बसयानेन अपि गच्छन्ति, कुछ छात्र बस के द्वारा भी जाते हैं। केचन छात्रा अपशब्दान वदन्ति, कुछ छात्र जो है अपशब्द बोलते हैं। शिक्षक वदति बालका अलम अपशब्देन, शिक्षक बोलते हैं बच्चों अपशब्द मत बोलो। तो इस प्रकार से आप यहाँ देख रहे हैं कि किस तरह से तृतीया विभक्ति यानी करण कारक का प्रयोग बताया गया है। अब यहाँ स्मरणीय बिंदु पर ध्यान देंगे। अंग विकार के लिए तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है। अगर किसी अंग में विकार है, जैसे आंख से अंधा है, कान से बहरा है, पैर से लंगड़ा है, तो उसमें कमी है, विकार है, तो उस अर्थ में जिस अंग में कमी हो, जिस अंग में हीनता की भावना हो, उसमें तृतीया विभक्ति प्रयुक्त होती है। जैसे आपने उदाहरण के द्वारा देखा कि सह पादेन खंजः अस्ति, वह पैरों से लंगड़ा है, तो पादेन में तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया गया है। उसी प्रकार से उपपद विभक्ति, कुछ विशेष अर्थ में उपपद विभक्ति होती है, जैसे अलम, समम, सह आदि अव्ययों के योग में तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है। ये कुछ ऐसे शब्द हैं, अगर इनका प्रयोग वाक्य में होगा तो वहां पे तृतीया विभक्ति आएगी। जैसे अलम अपशब्देन, यहाँ आप देख रहे हैं अपशब्देन में तृतीया विभक्ति हुई है, तो यहाँ उपपद विभक्ति हुई है, अलम के कारण यहाँ पर तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया गया है।
तो ये आपको जब विभक्ति, उपपद विभक्ति बताई जाएगी, चाहे इस पे बहुत सारे वीडियो जो है कारक से संबंधित हैं वो अपलोड हैं, आप उसे देख सकते हैं। जैसे उदाहरण के द्वारा दिया गया है, अध्यापक छात्रा भी सह गच्छति, अध्यापक छात्रों के साथ जाते हैं। यहाँ छात्रा भी है। आप देखेंगे अगर पुल्लिंग में तृतीया विभक्ति होता, पुल्लिंग छात्र का, तो यहाँ छात्र होता, लेकिन यहाँ छात्रा भी है, यानी छात्राओं के साथ, स्त्रीलिंग का शब्द है, सह गच्छति जाते हैं। अकारांत पुल्लिंग शब्दों में तृतीया विभक्ति करण कारक में एक वचन के साथ एन, द्विवचन के साथ आभ्याम और बहुवचन के साथ ए जोड़ा जाता है। जैसे आप देखेंगे यहाँ पे दिया हुआ है, अगर पुलिंग अकारांत पुल्लिंग संज्ञा शब्द हैं तो उनके अंत में एन जोड़ा जाता है। एन जोड़ के बालकेन, आभ्याम जोड़ के बालकाभ्याम और ए जोड़ के बालकः। तो इस प्रकार से हम लोगों ने इस पाठ के बारे में जाना किस प्रकार से ए, ए, आपका करण कारक और तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है, शब्दों में किन किन अर्थों में होता है और किस प्रकार से अकारांत पुल्लिंग शब्दों में एन आभ्याम और ए जोड़ करके शब्द रूप बनाए जाते हैं। तो छात्रों से मेरा अनुरोध है कि आप इस पाठ के अभ्यास को अवश्य याद कर लेंगे और सॉरी इस पाठ के शब्दार्थ को आप याद कर लेंगे, जिससे पाठ आपके लिए आसान हो जाएगा। अब हम लोग चलते हैं अभ्यास की ओर। मौखिक प्रश्न, शुद्धम उच्चारणम कुरुत, शुद्ध उच्चारण करें। खड्गेन, पादाभ्याम, नेत्राभ्याम, संगणक यंत्रेण, पादः, स्वभावेन, केचन, अलम, दंडेन। फिर से एक बार देख लेंगे। खड्गेन, पादाभ्याम, नेत्राभ्याम, संगणक यंत्रेण, पादः, स्वभावेन, केचन, अलम, दंडेन। क्वेश्चन नंबर टू में है, चिंतयित्वा वदत, सोचकर बोले, करण कारक में कौन सी विभक्ति होती है? हम लोगों ने अभी अभी पढ़ा है कि करण कारक में तृतीया विभक्ति होती है। करण कारक का चिन्ह क्या है? तो करण कारक का चिन्ह से के द्वारा है। से और के द्वारा करण कारक का चिन्ह है।
अब हम लिखित प्रश्न की ओर चलते हैं। विकल्पेभ्य उचितम उत्तरम चित्वा लिखत। विकल्प से उचित उत्तर चुनकर लिखना है, जिसके द्वारा कार्य होता है उसे कहते हैं। तो कार्य के संपादन में जो हमारी सहायता करता है उसे क्या कहते हैं? करण कहते हैं। आपका सेकंड वाला ऑप्शन सही है। बालकः कंदुकेन क्रीडन्ति, पद में करण है। बालक बालक अनेक बालक गेंद के द्वारा या गेंद से खेलते हैं, तो गेंद जो है खेलने में सहायता कर रहा है, इसलिए कंदुकेन करण है। लोग मुख से बोलते हैं, लोग मुख से बोलते हैं, इसका sanskrit अनुवाद है जना मुखेन वदन्ति, जना मुखम वदन्ति, जना वदन्ति, जना यंत्रण वदन्ति। तो आपके ये सारे ऑप्शन जो है गलत हैं। फर्स्ट वाला ऑप्शन आपका सही है, जना मुखेन वदन्ति, लोग मुंह से बोलते हैं। साइकिल से का सही sanskrit शब्द है। साइकिल से आप देख रहे हैं यहाँ पे करण कारक का चिन्ह से का प्रयोग हो गया हुआ है, अर्थात इसका सही शब्द है sanskrit शब्द द्विचक्रिकया। द्विचक्रिकया। अगर किसी वाहन में तीन चक्के हैं तो तीन चक्रिका उसको बोलेंगे, क्योंकि तीन चक्के हैं। क्वेश्चन नंबर टू में एक पदेन उत्तरत, एक पद में उत्तर देना है। तो सैनिका केन रक्षन्ति, सैनिक किसके द्वारा रक्षा करते हैं? तो आपका उत्तर होगा खड्गेन, तलवार के द्वारा। अश्वा केन जीवंती, घोड़े किससे जीवित रहते हैं? तो तृण है, घास से। परागस्य मित्रम कः अस्ति, पराग का मित्र कौन है? अपूर्वः। बालकाः केन वार्तां कुर्वन्ति, बालक किसके द्वारा बात करते हैं? संगणक यंत्रेण, संगणक यंत्रेण यानी कंप्यूटर के द्वारा। अपूर्वः केन विद्यालयं गच्छति, अपूर्व किसके द्वारा, किससे विद्यालय जाता है? तो दंडेन। सः केन खंजः अस्ति, वह किससे लंगड़ा है? तो पैरों से, पादेन। तो इस प्रकार से हम लोगों ने एक शब्द में प्रश्न के उत्तर दिए। क्वेश्चन नंबर थ्री में निम्नलिखित शब्दानां विभक्त तृतीया विभक्ति रूपाणि लिखत। ये जो शब्द दिए गए हैं उनका तृतीया विभक्ति में आपको रूप लिखना है।
फल शब्द नपुंसक लिंग का है, तो आपको पता है कि नपुंसक अकारांत नपुंसक लिंग का शब्द जो है तृतीया विभक्ति से अकारांत पुल्लिंग की तरह चलता है, इसलिए इसका रूप होगा फलेन, फलाभ्याम, फलः। लता स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए इसका रूप तृतीया विभक्ति में होगा लतया, लताभ्याम, लता भी। नासिका भी स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए इसका रूप होगा नासिकया, नासिकाभ्याम, नासिका भी। नेत्र जो है वो नपुंसकलिंग शब्द है, इसलिए नेत्रेण, नेत्राभ्याम, नेत्र है। जल भी नपुंसक लिंग है, इसलिए जलेन, जलाभ्याम, जल है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने तृतीया विभक्ति करण कारक में इसका शब्द देखा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में शुद्ध शब्द सह रिक्त स्थानानि पूरयत, जो ये शब्द दिए गए इनमें से शुद्ध शब्दों की सहायता से इन खाली जगहों को भरना है। आवाम बदावह, हम लोग, हम दोनों बोलते हैं, तो किससे बोलते हैं? मुख से, मुखेन, आवाम मुखेन बदावह। कणिका चलती, कणिका चलती है, लेकिन अगर पादह भरेंगे तो दो से अधिक बहुवचन का बोध होगा। लेकिन कणिका चूंकि लड़की है और वो दो पैरों की सहायता से चलती है, इसलिए यहाँ आपका पादाभ्याम होगा। यही यहाँ अगर गजह रहता या अश्व रहता तो यहाँ पे हम लोग पाद पादह का प्रयोग करते। अच्छतः डैश विद्यालयम गच्छति, अच्छत जो है डैश विद्यालय जाता है किसके द्वारा? तो बस यानम या बस यानीन, तो बस यानीन, बस यान के द्वारा जाता है। गीता जिघ्रति, गीता सूंघती है, किसके द्वारा सूंघती है? तो नासिकया, नाक के द्वारा। अंगा में है बालकः डैश क्रीडन्ति, बालक खेलते हैं तो किससे? कंदुकेन यानी गेंद से। क्वेश्चन नंबर फाइव में sanskrit भाषायाम अनुवादम कुरुत, sanskrit भाषा में अनुवाद करना है। मैं कलम से लिखता हूँ, अहम कलमेन लिखामि, मैं कलम से लिखता हूँ। घोड़ा पैरों से दौड़ता, आप देख रहे हैं घोड़ा चार पैर होता है, इसलिए यहाँ पे पादह का प्रयोग हुआ है। घोड़ा पैरों से दौड़ता है, अश्वः पादः धावति। हम फूलों से स्वागत करते हैं, हम वयम पुष्पेण स्वागतम कुर्मः, हम फूलों से स्वागत करते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर पुष्पेन हम प्रयोग करेंगे तो आपका एक फूल का बोध होगा। यहाँ पे पुष्प है अगर हम कर देते हैं पुष्प है, तो पुष्प का मतलब होता है फूलों से, अनेक फूलों से। यहाँ पे पुष्प शब्द का प्रयोग होगा। पुष्प यानी वयम पुष्प स्वागतम कुर्मः, हम लोग फूलों से स्वागत करते हैं। वह आंख से काना है, स नेत्रेण काणः अस्ति। काणः काना है, किससे? तो आंख से। सभी कानों से सुनते हैं, सर्वे कर्णेन शृण्वन्ति। यहाँ पे टवर्गी ना होगा। च ध्रुव वायुयान से जाता है, ध्रुव वायुयानेन गच्छति। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम लोगों को मिलाना है गजह। गजह मनी बहुवचन में है हाथियों से। दूरभाष यंत्रेण, दूरभाष यानी टेलीफोन के द्वारा। तो आप देखेंगे कानों से, फोन से, यहाँ पे फोन से, दूरभाष यंत्र फोन से। क्रीडनकः खिलौने से। विद्या विद्या से। परिश्रमेण परिश्रम द्वारा। कर्णाभ्याम दो कानों से। तो इस तरह से हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर सिक्स को उसके अर्थ के साथ मिलाया। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में प्रत्येक खंडेन पदनित्वा वाक्य रचना कुरुत। प्रत्येक खंड से तीन खंड हैं, इनसे आपको एक एक शब्द ले लेना है और उचित शब्दों के साथ मिलाते हुए वाक्य रचना करना है। तो चलिए देखिए, त्वम कर्णाभ्याम और शृणोसि। पहला वाक्य आपका बना हुआ है त्वम कर्णाभ्याम शृणोसि। अगला है ते, ते यानी वे सब, नेत्राभ्याम, नेत्राभ्याम यानी दोनों आंखों से, और पठंती पढ़ते हैं। ते नेत्राभ्याम पठंती, वे दोनों आंखों से पढ़ते हैं। सिंहा, सिंहा पादः धावंती, चूंकि सिंहा बहुवचन है और शेर के चार पैर होते हैं, यानी अनेक शेर पैरों से दौड़ते हैं, तो सिंहा पादः धावंती। आवाम यानी हम दोनों, दंतः खादावह दांतों से, क्योंकि खाने के काम में किसी एक दांत का यूज नहीं होता है, सभी दांतों का प्रयोग करना पड़ता है, इसलिए बहुवचन में दंतः खादावह, आवाम दंतः खादावह।
सैनिकाः अश्वेन गच्छति, सैनिक घोड़े से जाते हैं या सैनिक घोड़े से जाता है। सूर्येण, सूर्येण लालिमा भवन भवति, सूर्य से लालिमा होती है, भवती होगा। अहम गीताम पश्यामि, अहम गीताम पश्यामि, मैं गीता को देखता हूँ। तो इस प्रकार से हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व किया। क्वेश्चन नंबर एट में अधोलिखित विकल्पेभ्य उचितम उत्तरम चिनुत, नीचे लिखे गए विकल्प से उचित उत्तर चुनना है। शारीरिक रूप से विकलांग को देखकर क्या करना चाहिए, अर्थात अगर कोई विकलांग व्यक्ति है तो उसे देखकर क्या करना चाहिए? हंसी उड़ाना चाहिए, सहायता करना चाहिए या मनोबल बढ़ाना चाहिए। तो अगर विकलांग है और वो कुछ करने में असमर्थ है तो हमें उसकी सहायता कर देनी चाहिए। तो इस प्रकार से हम लोगों ने आज chapter 12 Swabhaven Paropkari Bhavet पाठ का हिंदी अनुवाद और उसके अभ्यास प्रश्नों के बारे में सीखा। मुझे उम्मीद है कि ये चैप्टर आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा। धन्यवाद।